Hello everyone, welcome back to my channel englishwithtrick. देखिए टेंथ नंबर तक हम ऑलरेडी वन वर्ड कर चुके हैं डी सेक्शन के। आज हम स्टार्ट करेंगे नंबर इलेवन से। तो चलिए देख लेते हैं नंबर इलेवन क्या है हमारा। One who supervises in the examination hall, वह जो परीक्षा कक्ष में निरीक्षण करता है उसे हम क्या बोलते हैं? उसे हम बोलते हैं इनविजिलेटर। इनविजिलेटर मतलब जो कक्षा कक्ष में निरीक्षक हो। यानी जैसे देखिए आप एग्जाम देने गए हैं, यहाँ पे देखिए पिक्चर देखिए तो अच्छे से समझ जाएंगे ये बच्चे क्या दे रहे हैं भाई, एग्जाम दे रहे हैं। और ये क्या है, ये इनविजिलेटर है, ये जो पर्सन खड़ा हुआ है और ये क्या कर रहा है, ये पूरा निरीक्षण कर रहा है कि कोई भी बच्चा चीटिंग ना करे या कुछ ऐसी एक्टिविटीज़ ना हो जो परीक्षा में क्या हो, परीक्षा के खिलाफ हो। ओके, अब नेक्स्ट देख लेते हैं। नेक्स्ट क्या है, नेक्स्ट है हमारा ट्वेल्व नंबर का। क्या है ट्वेल्व नंबर का? One who compiles a dictionary, वह जो शब्दकोश संकलित करता हो उसे हम क्या कहते हैं? उसे हम बोलते हैं लेक्सिकोग्राफर, यानी कि कोशकार। मतलब जो शब्द इकट्ठे करके उसने क्या बना दी भाई, डिक्शनरी बना दी, तो उसे हम क्या बोलते हैं, उसे हम बोलते हैं लेक्सिकोग्राफर। ओके, नेक्स्ट देख लेते हैं। नेक्स्ट है हमारा थर्टीन नंबर का। क्या है थर्टीन नंबर का? One who present a radio programme, जो रेडियो कार्यक्रम प्रस्तुत करता है उसे हम क्या बोलते हैं, उसे हम बोलते हैं रेडियो जॉकी। ठीक है, अब ये तो आजकल सब लोग जानते होंगे, जिसे हम शॉर्ट फॉर्म में आरजे भी कहते हैं। अब ये देखिए पिक्चर, ये कौन है भाई, ये जो बैठे हैं ये है एक रेडियो जॉकी। ओके, नेक्स्ट देख लेते हैं। नेक्स्ट है हमारा फोर्टीन नंबर का। क्या है फोर्टीन नंबर का? One who studies the pattern of voting in elections, जो चुनाव में मतदान के पैटर्न का क्या करता हो, अध्ययन करता हो, उसे हम क्या बोलते हैं, उसे हम बोलते हैं सेफोलॉजिस्ट, यानी कि चुनाव विश्लेषक। देखिए जो इलेक्शंस वगैरह होते हैं ना, उसमें जो चुनाव विश्लेषक होते हैं, जो देखते हैं भाई किसको कितने वोट पड़े, कौन सा जीत सकता है, कौन सा हार सकता है, और पूरा जो उनका विश्लेषण करके, वोटिंग वगैरह का विश्लेषण करके एक निष्कर्ष पर पहुंचते हैं, उन्हें क्या बोलते हैं, उन्हें हम बोलते हैं सेफोलॉजिस्ट, यानी कि चुनाव विश्लेषक। ये देखिए ये दोनों क्या है भाई, चुनाव विश्लेषक है ना। ये सुन रहे हैं भाई किसको कितने वोट मिले, क्या हो सकता है, क्या नहीं हो सकता, फिर ये आगे बताएंगे। ओके, आई होप समझ में आ गया हो। नेक्स्ट देख लेते हैं। नेक्स्ट है हमारा फिफ्टीन नंबर का। क्या है फिफ्टीन नंबर का? One who gives shape to stone, जो पत्थर को आकार देता है, मतलब जो मूर्ति बनाता है, उसे हम क्या बोलते हैं, उसको हम बोलते हैं स्कल्प्टर, यानी कि मूर्तिकार। अभी देखिए क्या कर रहे हैं भाई साहब, ये पत्थर से मूर्ति बना रहे हैं, यानी कि ये जो पत्थर है इसको क्या कर रहे हैं, एक आकार दे रहे हैं। ओके, आई होप समझ में आ गया हो। नेक्स्ट देख लेते हैं। नेक्स्ट है हमारा सिक्सटीन नंबर का। क्या है सिक्सटीन नंबर का? One who lends money at very high rate, वह जो बहुत ही ऊंची दरों पर धन को उधार देता हो तो उसे हम बोलते हैं यूजुरर, यानी कि सूदखोर, या जो आप कह सकते हैं साहूकार जो होते हैं ना, पहले साहूकार लोग वो क्या करते थे भाई, धन की किसी को ज़रूरत है, है ना, अब क्या किया भाई, उनको धन दे दिया, लेकिन बहुत ही हाई रेट पे, यानी कि ब्याज दर क्या ली, बहुत ही ज़्यादा हाई ली उनसे। तो क्या होता था, मोस्टली वो लोग दे नहीं पाते थे, और वो लोग जो भी गिरवी रखते थे वो उनके पास क्या हो जाता था भाई, उनके पास चला जाता था, जो साहूकार लोग होते थे।
तो वो क्या करते थे, बहुत ही ऊंची दरों पे लोगों को धन देते थे और जो लोग ऊंची दरों पे लोगों को धन देते थे उन्हें हम क्या बोलते हैं, उन्हें हम बोलते हैं यूजरर। ओके, अब ये देखिए ये जो है महाशय ये क्या कर रहे हैं भाई, धन दे रहे हैं ऊंची दर पे, साफ पता चल रहा है। देखिए धन की पोटली लेके बैठे हुए हैं और ये महाशय क्या लेने आए हैं, ये इनसे उधार लेने आए। ओके, आई होप सारी चीज़ें समझ में आ गई हों, क्लियर हो गई हों। और अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना मत भूलिएगा। Thank you, thank you very much.